नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel musical education में। सो दोस्तों, आज हम लोग बीएचयू का MPA वोकल का पेपर सॉल्व करेंगे, 2017 का पेपर। तो ये गायन का है, ठीक, MPA वोकल 2000 वर्ष 2017 का पेपर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं, प्रश्न की ओर चलते हैं। तो पहला प्रश्न है, रूल इसका पहले समझ लीजिए। अगर आपने एक प्रश्न सही किया तो उस पर आपको दिए जाते हैं तीन अंक और माइनस मार्किंग होती है। एक अंक गल, एक प्रश्न गलत होने पर एक अंक काटा जाएगा, तो माइनस मार्किंग है, इसका ध्यान दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, यह राग पूर्वी थाट का है। ऑप्शन दिया है हिंडोल, सोहनी, परज, ललित। तो पूर्वी थाट का ललित राग है, ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर दो है, इस राग को तार सप्तक में गाया जाता है। तो तार सप्तक में ऑप्शन दिया है अड़ाना, हंस ध्वनि, छायानट, गुर्जरी, तोड़ी। तो तार सप्तक को, तार सप्तक में अड़ाना राग को ही गाया जाता है, ठीक। इनमें से ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा, अड़ाना। क्वेश्चन नंबर तीन है, यह स्वर मारवा थाट के रागों में वर्जित है। ऑप्शन मा प धा, सॉरी मा प गा और नी। तो पंचम, ठीक, पंचम मारवा थाट के रागों में वर्जित है, ठीक। क्वेश्चन नंबर चार है, राग हिंडोल का गायन समय है। ऑप्शन दिया है सायंकाल, प्रातःकाल, मध्यान्ह, मध्यरात्रि। तो हिंडोल मध्यान्ह का है इसका समय, ठीक, मध्यान्ह हिंडोल के लिए। ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, यह राग ठुमरी गायन शैली के लिए उपयुक्त नहीं है। ऑप्शन दिया है जोगिया, झिंझोट और पहाड़ी, देशी। तो ठुमरी गायन शैली के लिए देशी उपयुक्त नहीं है। ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, काफ़ी थाट की प्रमुख विशेषता है। काफ़ी थाट की प्रमुख विशेषता गानी कोमल है, ठीक, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर सात है, ताल का एक चक्र कहलाता है। ताल का एक चक्र आवर्तन कहलाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, आवक गीत का कौन सा भाग है? ऑप्शन है चौथा, तीसरा, पहला, दूसरा। तो चौथा, ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, दो तीन दो तीन का छंद इस ताल से संबंधित है। तो दो तीन दो तीन झपताल, ठीक, ये झपताल है। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर दस है, बांसुरी इस वर्ग का वाद्य है। घनवाद्य, तत्वाद्य, सुशिरवाद्य, अवनतवाद्य। तो बांसुरी सुशिर वाद्य है, हवा द्वारा फूंक कर बजाया जाने वाला वाद्य है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पंडित वी एन भातखंडे द्वारा लिखित पुस्तक अभिनव राग मंजरी है इनके द्वारा, ठीक, भातखंडे जी ने अभिनव राग मंजरी लिखा है। ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, ध्रुपद को इस ताल में गाते हैं। ध्रुपद को सोल ताल में गाते हैं। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, इस गायन शैली में मुर्की का प्रयोग अधिक होता है। तो टप्पा, मुर्की का प्रयोग टप्पा में अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, इस ताल का प्रयोग ख्याल गायन में नहीं होता। तो ख्याल गायन में दीपचंदी ताल का प्रयोग नहीं होता। ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यह तानपुरा का अंग नहीं है। तानपुरा का अंग, ऑप्शन है आटी, तबली, मनका, पना। तो ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर होगा, ठीक, पना ये तबले का अंग नहीं है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, उस्ताद अमीर खां इस घराने से संबंधित थे। ऑप्शन में है ग्वालियर, इंदौर, आगरा, सहसवान। तो उस्ताद अमीर खां इंदौर से थे, इंदौर घराने से। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, संगीत पत्रिका प्रकाशित होती है कहाँ से? हाथरस से। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, ठीक, हाथरस से। क्वेश्चन नंबर अठारह है, भावरंग उपनाम है। भावरंग किसका उपनाम है? बलवंत राय भट्ट का, ठीक, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, राग बसंत इस राग इस थाट का राग है। राग बसंत इस थाट का राग है। ऑप्शन दिया है कल्याण, पूर्वी, मारवा, खमाज। तो ऑप्शन है पूर्वी, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, ठीक, पूर्वी थाट से है। क्वेश्चन नंबर बीस है, गायक के अवगुण से किसका संबंध नहीं है? गायक के गुण से, तो गायक के गुण में, सॉरी, गायक के अवगुण से किसका संबंध नहीं है? तो ऑप्शन दिया है प्रसारी, करब, झोंबक, चेहल, ठीक, तो इसका आंसर आपको देना है। गुण अवगुण पढ़े होंगे तो गायक के गुण और अवगुण, तो इसमें पूछा है अवगुण से किसका संबंध नहीं है, ठीक, तो मतलब कि इनमें से अवगुण नहीं है, मतलब इस इनमें ऑप्शन में कौन सा गायक के अव अवगुण है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पत्व बहुत्व का संबंध है। राग समय से, राग लक्षण से, राग प्रकृति से, राग जाति से।
तो राग लक्षण से, ठीक, राग लक्षण से अल्पत्व बहुत का संबंध है, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, यह ताल विलंबित ख्याल के लिए उपयुक्त है। विलंबित ख्याल के लिए तिलवाड़ा है, ऑप्शन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तेईस है, यह मूर्छना का संबंध षडज ग्राम से नहीं है। तो मार्गी, ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, श्रीमती गंगूबाई हंगल का संबंध इस राज्य से है। गंगूबाई हंगल कर्नाटक से थी, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, आड़ा चार ताल में कितने विभाग हैं? ऑप्शन दिया है पाँच, चौदह, सात, नौ। तो आड़ा चार ताल में सात विभाग होंगे, ऑप्शन नंबर सात विभाग हैं, ठीक, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, वर्ण कितने हैं? वर्ण चार हैं, ठीक, ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कौन सा कौन सा संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ में स्थित है? ऑप्शन है शांति निकेतन माधव संगीत विश्वविद्यालय, इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय, भातखंडे संगीत विश्वविद्यालय। तो खैरागढ़ में कौन सा स्थित है? इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, यक्षगान इस राज्य से संबंधित है। ऑप्शन है तमिलनाडु, कर्नाटक, ओडिशा, महाराष्ट्र। तो यक्षगान कर्नाटक से संबंधित है, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, इस राग तोड़ी, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, राग तोड़ी कर्नाटक संगीत के इस राग के समान है। मेच कल्याणी, हरि, तो ऑप्शन दिया है इसका ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा, ठीक, ऑप्शन नंबर तीन तीन इसका आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर तीस है, शरण रानी इस वाद्य के लिए प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन में है वायलिन, सितार, सरोद, तबला। तो यह सरोद के लिए प्रसिद्ध हैं, ठीक, सरोद इसका आंसर हुआ ऑप्शन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, पंडित वीडी पलुस्कर इनके शिष्य हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, पंडित वीडी पलुस्कर इनके शिष्य किन, किनके शिष्य हैं? पंडित बालकृष्ण बुआ इचल करंजीकर, करंजी करंजीकर, ठीक, इनके शिष्य हैं।
ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा, वी डी पलुस्कर इनके शिष्य हैं। ऑप्शन नंबर एक बालकृष्ण बुआ इचल करंजीकर, करंजीकर, थोड़ा सा नाम डिफिकल्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, कौन सा निबद्ध गान से संबंधित नहीं है? कौन सा? तो रूप का आलाप, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, ये निबद्ध गान से संबंधित नहीं है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, गोपुक्षा तथा पिपीलिका का संबंध है। ऑप्शन में है स्वर से, वर्ण से, ताल से, छंद से। तो ताल से, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, गीत का प्रारंभिक स्वर कहलाता है। गीत का प्रारंभिक स्वर ग्रह कहलाता है, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कर्नाटक संगीत का वर्णम इसके समकक्ष है। ऑप्शन है सरगम गीत, ख्याल, ठुमरी, ध्रुपद। तो इसका आंसर होगा सरगम गीत, ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, संगीत पारिजात के लेखक हैं। संगीत पारिजात के लेखक, ऑप्शन है श्रीनिवास अहोबल, भावभट्ट, वेंकट मुखी। तो संगीत पारिजात के लेखक अहोबल हैं, पंडित अहोबल, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, किस कर्नाटक संगीतज्ञ ने हिंदुस्तानी संगीत की अनेक रचनाएं बनाई? त्यागराज ने, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, त्यागराज ने हिंदुस्तानी संगीत की अनेक रचनाएं बनाई। ठीक, ये कर्नाटक से थे, कर्नाटक संगीत के ये रचनाकार रहे, संगीतज्ञ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, कौन सा स्वर अर्धदर्शक स्वर कहलाता है? ऑप्शन है सा, म, रे, नी। तो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर दो मा इसका आंसर होगा। ठीक, अर्धदर्शक स्वर। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, राग हंसध्वनि इस थाट का राग है। तो राग हंसध्वनि बिलावल थाट से है, बिलावल थाट का है। ठीक, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, इस राग में कामोद एवं कल्याण का मिश्रण है। ऑप्शन है मारू बिहाग, श्याम कल्याण, बिहाग, छायानट। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो श्याम कल्याण। ठीक, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, यह शैली बंगाल से संबंधित है। ऑप्शन है होरी, अभंग, कीर्तन, मांड। तो कीर्तन इसका आंसर होगा। ठीक, बंगाल से संबंधित कीर्तन है, बंगाल का कीर्तन, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर बयालीस है, पंद्रह मात्राओं का ताल, धमार ताल, शिखर ताल, गजझंप ताल, रुद्र ताल। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस है, इसका पंद्रह मात्राओं की ताल है गजझंपा ताल, ठीक, पंद्रह मात्रा की ताल है। ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, तबले से संबंधित घराना है। ऑप्शन है ग्वालियर, दिल्ली, आगरा, पटियाला। तो तबले से संबंधित दिल्ली घराना है इनमें, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, कर्नाटक संगीत में मेलों की संख्या है। ऑप्शन है बारह, उन्नीस, दस, बीस। कर्नाटक संगीत में मेलों की संख्या कितनी है? उन्नीस है, ठीक, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर इस सदी से लिखा गया था, इस सदी में लिखा गया था। संगीत रत्नाकर किस सदी में लिखा गया था? तेरहवीं सदी में लिखा गया था। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, दो रागों से अधिक मिश्रण वाले राग कहलाते हैं। दो रागों से अधिक मिश्रण वाले राग क्या कहलाएंगे? संकीर्ण राग कहलाते हैं। जो दो रागों से अधिक उसमें मिश्रण राग होते हैं, दो से अधिक, तो संकीर्ण राग की श्रेणी में आते हैं। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, चतुर्दंडी प्रकाशिका के लेखक हैं। ऑप्शन है लोचन, मतंग, रामामात्य, पंडित वेंकटमुखी। तो चतुर्दंडी प्रकाशिका के लेखक पंडित वेंकटमुखी जी हैं। ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, भूपाली का संप्रकृति राग है। भूपाली का संप्रकृति राग देशकार है। ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर उनचास है, सुलताल के मात्रा के समकक्ष ताल है। ऑप्शन है धामार ताल, झप ताल, झुमरा ताल, जत ताल। तो सुल ताल के मात्रा के समकक्ष ताल झप ताल है, ठीक, दस मात्रा की ताल। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पचास है, धा धा गतिट इस ताल से संबंधित है। तो पचास नंबर क्वेश्चन, धा गतिट धमार ताल से है, ये धमार ताल का टुकड़ा है। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, धमार ताल। एक प्रश्न आपके लिए दिया गया था, तो उसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। और ये पचास प्रश्न की सीरीज रही, आगे पचास प्रश्न दो हज़ार सत्रह के पेपर में दूसरे भाग में दिए जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों को इसका लाभ मिले। आपको आपकी तैयारी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। जय हिंद।